बहुत बहुत धन्यवाज सभापती महोदें महोदें सिक्षा ब्यक्ति के ब्यक्तितु का ही बिकास नहीं करती बलकि उसे पुरातन वा रूड मानिताओं के गहरे भवर से निकाल कर प्रिकास की ओर भी ले जाती है महिलाओं के संदर्व में सिक्षा की बात हो तो माता साबित्री भाई फुले का नाम आता है उन्होंने ना केवल महिलाओं को पुरातन रूडियों की बेडियों से आजात किया वरन उन्हें एक खुला आस्मान दिया जहां वा अपने सपनों की उडान भर सके उन्निस्वी सदी में सदी से पूर्व तक हमारे समाज में इस्ट्री सिक्षा प्रतिबंधित थी जो थोड़ी बहुत सिक्षा दीवी जाती थी उसका मुख्य केंद्र परिवार वा पाक कला की निपूरता थी इससे अधिक समाज में इस्त्री सिक्षा का कोई ब्योभार नहीं था कहा जा सकता है कि भारती समाज में इस्त्री चेतना का स्वर 19. सदी के सुधारवादी आंदोलन से आना प्रारंब होता है महोदे साबित्री भाई फुले महिलाओं के लिए आसा की किरण थी महाज 6-6 साल के अपने जीवन काल में माता साबित्री भाई लाखों महिलाओं के लिए आदर्शवा स्वाभिमान का प्रतीक बन गई आने वाले कई वर्षों तक महा साबित्री भाई फुले को भारत की पहली महिलाओं सिख्षिका के साथ साथ एक महान सेविका के रूप में याद किया जाएगा पूर्व में महोदे मैंने माता साबित्री भाई फुले जी की जेनती को महिला सिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाने की मांग की थी जिसका जबाब मानीमंत्री जी के द्वारा लिखित रूप से दिया गया कि 5 सेप्तंबर डॉक्टर सरुपली राधा कृष्णन की जेनती को सिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है इसलिए यह संभव नहीं है महोदे में आपके माध्यम से बताना चाहती हूँ कि मेरी मांग यह नहीं थी कि 5 सेप्तंबर की जगे तीन जन्वरी को सिक्षक दिवस मनाया जाए बलकि मेरी मांग यह थी कि माता साबित्री बाई फुले जिन्हें आधुनिक भारत में एक ऐसी महिला के रूप में भी श्रे दिया जाता है जिन्हों ने ऐसे समाज में जब महिलाओं को पूर्ण आजादी उपलब्ध नहीं थी और वे उप मानों के आस्तितों में जी रही थी तब माता साबित्री बाई फुले ने स्वेम की आवाज को बुलंद किया और महिला अधिकारों के लिए संघर्स किया आज महिलाएं हर छेत्र में आगे हैं और आगे बढ़कर समाज में अपनी उपस्तिती दर्च कर रही हैं और यह सिक्षा के माध्यम से ही संभव हो सका है सिक्षा ने इस्तियों को उनके आधिकार दिये उनकी सुरक्षा के लिए बुलंद होसले दिये इसलिए महोदे उस माता साबित्री पाई फुले की जेनती तीन जनवरी को महिला सिक्षिकार दिवस के रूप में मनाया जाए यह मांग करती हूँ बहुत बहुत धन्यवाद